Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11 के इंग्लिश का चैप्टर the adventure. ये जो चैप्टर है ये लिटरली डिफिकल्ट चैप्टर है और आज मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपको ये चैप्टर बहुत इजी लैंग्वेज में समझा दूं। देखो ये चैप्टर एक एडवेंचरस चैप्टर है, डिफिकल्ट के साथ साथ इंटरेस्टिंग भी बहुत है। होता क्या है इस चैप्टर में, जो हमारे इस चैप्टर के मेन करेक्टर है उनका नाम है प्रोफेसर गायटोंडे। ये एक हिस्टोरियन है एंड इनका एक्सीडेंट हो जाता है। उस एक्सीडेंट में ये कोमा में चले जाते हैं और उस कोमा की स्टेट में ये अपने माइंड में एक पैरेलल वर्ल्ड में चले जाते हैं। समझ गए, एक नई दुनिया में ये चले जाते हैं, एक अलग दुनिया में ये चले जाते हैं। और जैसे कि ये एक हिस्टोरियन है तो इनकी एक जो अलग दुनिया होती है उसकी हिस्ट्री अलग होती है। जैसे कि हमारी दुनिया के अंदर जो बैटल ऑफ पानीपत है वो मराठास जो है वो हार गए थे। इनकी जो दुनिया जिसमें ये मूव करके जाते हैं पैरेलल वर्ल्ड पे, बिल्कुल उससे अलग होता है। बैटल ऑफ पानीपत को मराठास जीत जाते हैं और उसका एक बिल्कुल ही इफेक्ट पड़ता है, अलग इफेक्ट पड़ता है हमारी कंट्री के ऊपर, क्योंकि अगर हिस्ट्री का एक भी इवेंट चेंज हो तो आगे तक की पूरी हिस्ट्री चेंज हो जाएगी। तो आज हम देखेंगे कि इन्होंने जो है उस पैरेलल वर्ल्ड में क्या-क्या जो है समझा, जाना और क्या-क्या वहाँ पे फील करा। ठीक है, जैसे जैसे चैप्टर पढ़ते रहोगे पूरा समझ में आ जाएगा। तो हमारे को डायरेक्ट बुक में शुरू हो जाता है कि ऑथर जो है हमारे वो ट्रेन पकड़ के जा रहे हैं, मतलब कि जो कैरेक्टर है हमारे ट्रेन में जा रहे हैं जीजी माता एक्सप्रेस में, बट वो कैसे जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, उससे पहले का मैं आपको बता देती हूँ, प्रॉपर नोट्स क्रिएटेड है। तो प्रोफेसर गंगाधर पंत गायटोंडे नाम है इनका और ये एक बहुत एमिनेंट हिस्टोरियन है, पब्लिक फिगर है पुणे में। ठीक है, बेसिकली हुआ क्या था, जिस दिन इनका एक्सीडेंट हुआ ये जा रहे थे एक पब्लिक फंक्शन में, इनको एक लेक्चर देने जाना था, एक भाषण देने जाना था और ये इनका ना नाइन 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 लेक्चर्स भाषण ये दे चुके थे, मतलब कि ये वन थाउजेंड होने वाला था जिसको देने के लिए ये जा रहे थे। ठीक है, तो उनका थाउजेंड लेक्चर देने वो जा रहे थे। उन्होंने अपने लेक्चर का टॉपिक रख रखा था बैटल ऑफ पानीपत। ठीक है, तो ये ना मतलब जब जा ही रहे थे रास्ते में तो जो लेक्चर भाषण उन्होंने दे रहा था वो बैटल ऑफ पानीपत पे ही ये देने जा रहे थे। ठीक है, when he was on the way, जब वो जा रहे थे तो उनको एक ट्रक हिट करता है, उनका एक्सीडेंट हो जाता है और वो लॉस कर देते हैं कॉन्शियसनेस एंड कोमा में चले जाते हैं। ठीक है, अब जब वो अपनी कॉन्शियसनेस गेन करते हैं तो वो कहाँ होते हैं, वो एक पैरेलल वर्ल्ड में होते हैं। एक्चुअली में गाइस वो जगह नहीं थे, वो कोमा से बाहर नहीं आए थे, बट उनको लगता है कि वो कोमा से बाहर आ गए हैं, हॉस्पिटल से बाहर आके देखते हैं तो उन्हें लगता है वो एक नई दुनिया में है। समझ गए, तो वैसे तो वो कोमा में ही थे बट उनको ऐसा लगता है कि हाँ भाई मैं जिंदा हो गया हूँ, मेरे को होश आ गया है और मैं एक पैरेलल, मैं एक नई दुनिया में आ गया हूँ। ठीक है, तो फिर अभी हम चलते हैं उनके चलो पैरेलल वर्ल्ड में कि हमारे जो प्रोफेसर गायटोंडे हैं उनको होश आ जाता है सुबह हॉस्पिटल में, उनको एक्सीडेंट हुआ, अगले दिन सुबह उनको होश आ गया। जैसे उन्हें होश आता है तो वो अपने घर पहुंचने की कोशिश करते हैं, बट वहाँ पुणे में पैरेलल वर्ल्ड में उनका घर ही नहीं होता है। तो वो फिर सोचते हैं कि चलो मैं बॉम्बे चला जाता हूँ, मेरा बेटा वहाँ काम करता है तो मैं वहाँ जाके अपने बेटे से मिल लूँगा। तो वो पुणे रेलवे स्टेशन जाके He took a train to Bombay. Pune से बॉम्बे की ट्रेन लेते हैं और ट्रेन कौन सी होती है वो जीजी माता एक्सप्रेस, जहीं से आपका चैप्टर शुरू हो जाता है। तो गाइटोंडेज विजिट टू बॉम्बे क्यों जाए थे? क्योंकि वो सोचते हैं मेरा घर पुणे में नहीं है स्पाइरल वर्ल्ड में, तो शायद मेरे बेटे का घर तो होगा बॉम्बे में, तो वहाँ चलता हूँ, ठीक है। तो when Gaitonde had got permission to go Bombay, he was told by the Bombay British territory while the rest of India was independent. तो जब वो वहाँ जाते हैं बॉम्बे की तरफ, तो तब उन्हें पता चलता है कि बॉम्बे पूरे इंडिया में सिर्फ बॉम्बे था जो एक ब्रिटिश टेरिटरी था, बाकी सब ब्रिटिश टेरिटरी नहीं थे। अभी आप आगे भी समझोगे और कि मतलब क्या क्या एक हिस्ट्री की वो इवेंट बदलने से क्या क्या चेंजेस आए। तो वो कहते हैं जीजी माता एक्सप्रेस जो थी वो बहुत तेज़ चल रही थी, डेक्कन क्वीन से बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही थी। पुणे के बाहर कोई इंडस्ट्रीज़ वगैरह नहीं थी। जो फर्स्ट स्टॉप था वो लोनावला था, वो ए, अ, चालीस मिनट में आ गया था। उसके बाद घाट सेक्शन आते हैं, यानी कि बहुत सारी घाट्स आती हैं, मतलब पेड़ पौधे पहाड़ियाँ वो वाली जगहें आती हैं। और ट्रेन स्टॉप करती है कचारत नाम के एक, अ, जगह के ऊपर और कुछ देर के लिए वहाँ पे रुकती है, फिर वहाँ से कल्याण की तरफ चलती है। जब वो वहाँ बैठे हुए थे तो वो कहते हैं मैं बहुत सारे अपने दिमाग चला रहा था और मैंने सोचा कि भाई अब मुझे इस जगह की हिस्ट्री अगर जाननी है, नई दुनिया में जहाँ मैं एंटर कराऊँ, तो मुझे एक लाइब्रेरी ढूंढ लेनी चाहिए, वहाँ जाके मैं हिस्ट्री की बुक्स पढ़ूंगा तो मुझे समझ में आ जाएगा कि कहाँ बदलाव आया है, ठीक है। तो वो सोचते हैं कि पहले बॉम्बे जाके अपने बेटे से मिलूंगा और उसके बाद जो है मैं लाइब्रेरी जाऊंगा, लाइब्रेरी में मुझे जो भी मिलेगा तो मैं वापस आऊँगा जब पुणे के अंदर। तो मैं, उनके एक फ्रेंड है राजेंद्र देश पांडे जो एक प्रोफेसर हैं ऑब्वियसली, और उनको जो है, अ, साइंटिफिक नॉलेज बहुत ज़्यादा है, तो वो उनसे जाके समझेंगे कि ये वर्ल्ड के अंदर ये सब चेंजेस कैसे आए हैं, ठीक है। तो फिर जो है एक बारी को वो ये भी सोचते हैं कि क्या मेरा फ्रेंड राजेंद्र देशपांडे इस वाली दुनिया में भी होंगे पैरेलल वर्ल्ड में या नहीं होंगे। फिर वो कहते हैं अगर होंगे तो मैं जाके बात करूँगा। ट्रेन रुक जाती है उनकी एक टनल के पास में और एक छोटे से स्टेशन पे रुकते हैं ये, जिसका नाम था सरहद। अब ये जो सरहद नाम का स्टेशन था इस पे ये देखते हैं कि बहुत सारे एंग्लो इंडियन थे, यानी इनके ब्रिटिश इंडियंस थे, यूनिफॉर्म में थे और वो ट्रेन के चेकिंग परमिट्स कर रहे थे, परमिट्स चेक कर रहे थे। अब आप सोचोगे परमिट चेक थोड़ी होती है ट्रेन में, तो टिकट चेक होती है। परमिट्स इसलिए चेक हो रहे थे क्योंकि बॉम्बे जो है ब्रिटिश टेरिटरी था, तो इसलिए बॉम्बे में एंटर करते ही जो है परमिट लेने थे। अब आप इस सबको सच मत समझना कि ये सब क्या चल रहा है चैप्टर में, ये सब एक जो है आप समझो कि उनके पैरेलल वर्ल्ड में उन्हें दिखाई दे रहा था हमारे ऑथर के, ठीक है। जैसे कि अगर मैं तुम्हें ना मतलब कि बिल्कुल सिंपल ही एग्जाम्पल में बताऊँ, जैसे हम लोग वो देखते हैं मार्वल की मूवीज़ देखते हैं, उसमें मल्टीवर्स दिखाया जाता है ऐसे। और नॉर्मल अगर मैं बात करूँ मुझे तो मैं डोरेमोन से एग्जांपल आप लोगों को देना पसंद करती हूँ ज़्यादा। जैसे डोरेमोन में वो नोबिता एक बार शीशे की दुनिया में चला जाता है तो वहाँ पे सब कुछ अलग होता है ना, तो उसी तरीके से आप समझो कि हमारे ऑथर अलग पैरेलल वर्ल्ड में चले गए हैं, तो वहाँ पे उन्हें एक हिस्टोरिकल इवेंट का चेंज दिखाई दे रहा है, उससे पूरे हमारे कंट्री जो है अलग है, ठीक है। तो फिर जो है वो कहते हैं उस समय जब मैं ट्रेन में था तो वहाँ पे मुझे खान साहिब मिलते हैं और खान साहिब जो है गायटोंडे से पूछते पहली बार बॉम्बे जा रहे हो? तो वो कहते हैं हाँ क्योंकि मैं इस वाली दुनिया में पहली बार बॉम्बे जाता वैसे तो मैं बॉम्बे बहुत बार गया हूँ। तो मैंने खान साहब को कहा हाँ मैं पहली बार बॉम्बे जा रहा हूँ। और खान साहब जी जा रहे थे पेशावर, ठीक है। तो फिर वो जो है उन्हें बताते, पूछते तुम पेशावर कैसे जा रहे हो गाइस, क्योंकि पेशावर पाकिस्तान में है और इनके इस वर्ल्ड में पार्टीशन भी नहीं हुआ है, ठीक है। तो वो पूछते हैं उनसे कि आप पेशावर कैसे जा रहे हो, तो वो पूरा रूट बताते हैं। खान साहब एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो खान साहब कहते हैं कि वो विक्टोरिया टर्मिनस पे जाएंगे, वहाँ से ट्रेन बदल लेंगे, फ्रंटियर मेल लेंगे, फिर फ्रंटियर मेल से वो जो है दिल्ली जाएंगे, दिल्ली से लाहौर जाएंगे और फाइनली पेशावर पहुँच जाएंगे। तो पार्टीशन नहीं हो रखा है इस दुनिया के अंदर, ठीक है। तो वो बोलते हैं खान साहिब कि दो दिन की लंबी जर्नी है, बट हाँ मैं जो है पहुंच जाऊंगा वहाँ पे। और फिर खान साहिब अपने बिजनेस के बारे में काफ़ी कुछ गंगाधर पंत गायटोंडे जो है हमारे प्रोफेसर उनको बताते हैं। कहते हैं मेरे को ना सुनना बहुत पसंद है, ठीक है, मुझे जो लोग कहना चाहे सुनना चाहे अपनी कहानी मैं सुनने में इंटरेस्टेड रहता हूँ। तो उन्होंने उनकी कहानी पूरी सुनी और फिर जो है वो जी बी एम आर पे पहुँच जाते हैं। जैसे जी बी एम आर पे पहुँचते हैं तो खान साहिब बताते हैं कि जी बी एम आर है ग्रेट बॉम्बे मेट्रोपॉलिटन रेलवे, ठीक है। और वो ये भी बताते हैं कि देखो वहाँ पे टाइनी यूनियन जैक पेंटेड है ईच कैरेज, यानी कि जो बग्गी है, जो क्या कहेंगे वो कैरेज जो होती है ना, मतलब ट्रेन के पीछे की, उस पर जो है यूनियन जैक बने। यूनियन जैक क्या है, नेशनल फ्लैग है ब्रिटिश का, ठीक है। तो वो बना हुआ है, दैट मीन्स अब हम लोग ब्रिटिश टेरिटरी में एंटर कर चुके हैं। वो कहते हैं ट्रेन धीरे धीरे होने लगती है और जो है दादर पे आके रुक जाती है और बेसिकली वो विक्टोरिया टर्मिनस पर रुक जाते हैं जहाँ से खान साहब को ट्रेन बदलनी है, ठीक है। तो वो भी वहाँ पे उतर जाते, कहते हैं स्टेशन बहुत रिमार्केबली नीट एंड क्लीन था। तो ये चीज़ दिखाई जा रही है कि जैसे ये जो स्टेशन है, क्योंकि वो ब्रिटिश टेरिटरी है तो वो चमकता हुआ बिल्कुल साफ़ सुथरा स्टेशन है, नहीं कूड़ा वूड़ा पड़ा है वहाँ पे। और वो कहते हैं स्टाफ बेसिकली एंग्लो इंडियंस थे, कुछ पारसीज थे वहाँ पे और ब्रिटिश ऑफिसर्स वहाँ पे घूम रहे थे, ठीक है। वो कहते हैं जैसे ही मैं स्टेशन पे गया तो वहाँ पे जो है उन्हें क्या दिखती है, उन्हें अलग अलग बिल्डिंग्स दिखती हैं और एक जो बिल्डिंग थी उसे देख के वो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं, मतलब जो उन्होंने सोचा भी नहीं था। वो कौन सी बिल्डिंग थी, East Indian House headquarters of the East Indian Company. तो जैसे ही वो वहाँ पहुँचते हैं गाइस, उन्हें ईस्ट इंडिया कंपनी का हेडक्वार्टर दिखता है और वो उनके लिए बहुत शौक था, क्योंकि प्रोफेसर गायटोंडे के मुताबिक और हमारे वर्ल्ड की असली हिस्ट्री के मुताबिक तो 1857 के वॉर के बाद जो है 1857 में जो क्रांति हुई थी उसके बाद जो है ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इंडिया से चली गई थी, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो है वो आ, बंद हो गई थी आप समझो। बट यहाँ पे इनके यहाँ पे जो जिस वर्ल्ड में ये है तब भी ईस्ट इंडिया कंपनी वहाँ पे चल रही थी, ठीक है। तो बट काफ़ी चेंज उन्हें दिखता है, फिर वो देखते हैं अच्छा ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे, तो वो हिस्ट्री अलग है वहाँ की। फिर उन्हें काफ़ी चेंज दिखता है वहाँ पे एटमॉस्फेयर में, क्या दिखता है, वो कहते हैं जैसे मैं हॉर्न बाय रोड, बॉम्बे की हॉर्न बाय रोड पे चल रहा होता हूँ तो वो कहते हैं बड़े अलग अलग दुकानें और ऑफिस मिल रही होती है मुझे, कोई हैंडलूम, क्योंकि बॉम्बे में हैंडलूम्स होती है, हाउस बिल्डिंग होती है, कह रहे वो सब नहीं थे, बूट की और डिपार्टमेंटल स्टोर थे वूलवर्थ और लिलॉइड्स, बार्कलेज, ये सब ब्रिटिश बैंक्स थे वहाँ पे।
टिपिकली हाई स्ट्रीट टाउन था इंग्लैंड का, जैसे इंग्लैंड के शहर होते हैं ना, बैंक्स होते हैं वहाँ पे अलग अलग सी डिपार्टमेंटल स्टोर होते हैं, उस टाइप का लग रहा था। He turned right along Home Street and enter Forbes building. फिर वो फोर्ब्स की बिल्डिंग में वहाँ पे एंटर करते हैं और फोर्ब्स की बिल्डिंग में जाके वो पूछते हैं can I meet mister Vinay Gaitonde. Mister Vinay Gaitonde उनके बेटे हैं, तो वो फोर्ब्स की बिल्डिंग में जाके वहाँ के रिसेप्शनिस्ट से पूछते हैं। उसकी रिसेप्शनिस्ट काफ़ी चेक करती है, वो बड़ी टेंशन में आ जाती है, वो जब ढूंढ रही होती है टेलीफोन लिस्ट वगैरह वगैरह, और फिर उनको बताती है कि सर हम ये विनय गायटोंडे नाम के इंसान हमारी इस ब्रांच में ही नहीं, इंडिया में हमारी जितनी भी ब्रांचेस मतलब कहीं पे भी वो काम नहीं करते हैं। तो फिर हमारे ऑथर बाहर आ जाते हैं उन्हें बिना कुछ कहे, और वो सोचते हैं अच्छा ठीक है, मतलब आ, मतलब आ, आ, मेरा बेटा इस वाले वर्ल्ड में एग्जिस्ट ही नहीं करता। और फिर वो सोचते हैं क्या पता भाई मैं ही एग्जिस्ट ना करता हूँ इस वाले में। और फिर वो कहते हैं मैं इतना ज़्यादा ना सोच विचार करने वाला इंसान नहीं हूँ कि मेरे को चिंता हो कि अरे मेरा बेटा नहीं है इस दुनिया में। तो फिर वो कहते हैं मैंने इस बात को छोड़ा और मैंने सोचा कि चलो मैं अपने मेन मिशन पे जाता हूँ, सेकंड मेरा बेटा है नहीं है तो उन्होंने ये टेंशन नहीं ली अरे अब कहाँ रुकूंगा, खाना खा खाऊंगा, ऑल that. वो कहते हैं मैंने कहा चलो मैं जाता हूँ लाइब्रेरी में। तो वो डिसाइड करते हैं एशियाटिक सोसाइटी में जाएंगे, लाइब्रेरी में जाएंगे वहाँ पे हिस्ट्री को जानने के लिए। वो कहते हैं मुझे लगा यहाँ पे टाउन हॉल होगा, कहीं जगह होगी जहाँ से मैं लाइब्रेरी की तरफ देख पाऊँ। तो उनको हाँ टाउन हॉल मिल जाता है, फिर वहाँ से वो लाइब्रेरी जाते हैं, ठीक है। तो टाउन हॉल वॉज there और हाउस लाइब्रेरी भी वहाँ पर थी। वो जाते हैं वहाँ पे रीडिंग रूम के अंदर और बहुत सारी हिस्ट्री की बुक्स थी। उन्होंने पांच हिस्ट्री की बुक्स की वॉल्यूम्स को इकट्ठा करा अपने टेबल पे, बिगेन करा गाइस उन्होंने अशोका के टाइम पीरियड से हिस्ट्री को, फिर उन्होंने समुद्रगुप्त की हिस्ट्री पढ़ी, मोहम्मद गौरी की पढ़ी और फोर्थ वॉल्यूम पे आके डेथ ऑफ औरंगजेब पढ़ उन्होंने पढ़ी। तो वहाँ तक हिस्ट्री सेम थी। वो कहते हैं जैसे ही मैं आया फिफ्थ वॉल्यूम पे तो वहाँ से चेंज दिखना शुरू हो गया। फिफ्थ वॉल्यूम में चेंज क्या था जो गंगाधर पंत को फाइनली समझ में आ जाता है कि अच्छा यहाँ से जो है इन पैरेलल वर्ल्ड की हिस्ट्री चेंज है, वो है बैटल ऑफ पानीपत से। वैसे क्या हुआ था देखो, बैटल ऑफ पानीपत के अंदर जो मराठास की लीडर थे उनकी जो है वो शहीद हो गए थे और वहाँ से जो है फिर जो है वो लोग जीत गए थे, जो ये काबुल से आए थे अब्दाली जो है वो जीत गए थे। बट ये वाली जो बुक थी जो फिफ्थ वॉल्यूम यहाँ पे थी पैरेलल वर्ल्ड में, उसमें क्या हुआ, then Marathas जीत जाते हैं बैटल ऑफ पानीपत, अब्दाली जो है उनको काबुल वापस भगा दिया जाता है और मराठा आर्मी जो है जीत जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ उनको समझ में आती है। बट उस बुक में भी डिटेल इवेंट्स नहीं दे रखे थे कि कैसे मराठा आर्मी जो है वो जीत जाती है, तो इसलिए प्रोफेसर सोचते हैं कि वो कुछ और भी पढ़ेंगे। तो ऑथर जो है he recognise the writing style to be his. जब वो पढ़ रहे थे उस बुक्स को, उनमें से वो जो बुक्स थी गाइज वो शायद उन्हीं की लिखी हुई थी, तो उनको समझ में आ जाता है कि हाँ ये जो है उनका ही राइटिंग स्टाइल है, बट उनको ऐसा कभी याद नहीं आ रहा होता कि वो ये सब बुक्स उन्होंने कब लिखी है, ठीक है। तो आफ्टर द वॉर उन्हें जितना समझ में आता है कि मराठास ने इस्टेब्लिश कर ली थी superiority in the northern region also, which worked as a great confidence booster for them. तो बेसिकली मतलब ब्रिटिश राज नहीं आ पाया, मराठा आर्मी ने ही नदर्न इंडिया के अंदर भी अपना कंट्रोल कर लिया था और उससे ब्रिटिशर्स नहीं आए। जो ब्रिटिशर्स का जितना कंट्रोल था मतलब वो और ज़्यादा नहीं बढ़ा, ब्रिटिशर्स का जितना कंट्रोल था वो सिर्फ बॉम्बे तक ही रह पा और कैलकाटा तक ही रह पा, और उसके बाद जो है वो पूरा इंडिया को कैप्चर नहीं कर पाए, ठीक है।
ओके, तो उनको ये चीज़ समझ में आ जाती है कि मराठास का कंट्रोल बहुत ज़्यादा जो है, मराठास की पावर बढ़ जाती है बहुत ज़्यादा हमारी कंट्री के अंदर, और जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो एक सिंपल कंपनी की तरह ज़्यादातर काम कर रही होती है फ्यू इंडियन सिटीज़ में, लाइक बॉम्बे, कैलकाटा, मद्रास, जैसे कि वो यूरोप, पोर्चुगीज़ और फ्रेंच में करी है। एक और चीज़ उन्हें समझ में रखती है कि मराठास ने मुगल गवर्नमेंट को, मुगल्स को भी जिंदा रखा हुआ था only for the political reasons nineteen century तक भी, मतलब नाइनटीन सेंचुरी तक भी मुगल्स थे, बट वो सिर्फ इसलिए थे क्योंकि पॉलिटिकल रीजंस की वजह से। और वैसे जो है, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी की अगर हम बात करें तो वो भी जो है बेसिकली इंडिया की हेल्प करने के लिए ही वर्क कर रही थी, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी जो भी काम कर रही थी, अ, वो जो है बेसिकली हमारे लोकल सेंटर्स को ग्रो करने के लिए वहाँ पे चल रही थी। तो मतलब कि ये था कि इंडिया था, ठीक है, प्रॉपर इंडिया था, मराठास का रूल जो है वो काफ़ी अच्छा रहा और उसकी वजह से जो है जो पूरा प्रॉ-, जैसे ब्रिटिश राज जो है फैल गया वो नहीं फैला इस वाले इनके पैरेलल वर्ल्ड में, ठीक है। आगे बढ़ते सेंचुरी तक का समझ में आ गया।
नाइनटीन हैं।
उसके बाद उन्हें क्या पता चलता है कि ट्वेंटियथ सेंचुरी के अंदर इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री बन जाता है वेस्ट की तरह, मतलब हमारे यहाँ डेमोक्रेसी आ जाती है। पेशवाज और मराठा जो है वो भी, उनकी भी जो एम्पायर के लूज़ करते रहते हैं वो, और फिर डेमोक्रेटिक सेटअप यानी कि गवर्नमेंट हमारे यहाँ एस्टैब्लिश हो जाती है, मराठा रूल भी मतलब स्लो होने लगता है, ठीक है। मुगल सल्तनत जो है दिल्ली में वो सर्वाइव रहती है, बट उसका कोई ऐसा इन्फ्लुएंस नहीं होता। फिर रूलर्स हैं बट मतलब कि सारा काम जितना भी है वो सब गवर्नमेंट देखती है।
मुगल मुगल।
Professor started liking India as he continued reading, तो प्रोफेसर को ये वाला इंडिया बहुत अच्छा लग रहा था। It was different from the one he believed he saw, जो उन्होंने रियल वर्ल्ड में देखा था उससे ये बहुत अलग था। This country knew how to stand on its own feet, ये कंट्री जानती थी अपने पैरों पे खड़ा होना। And it was no longer slave under the white man, कोई भी वाइट मैन के अंडर में स्लेव नहीं था। Bombay was made an outpost on the subcontinent region by the British, तो बॉम्बे एक आउटपोस्ट बन चुका था, यानी कि बॉम्बे एक ब्रिटिश टेरिटरी था सिर्फ पूरे इंडिया के अंदर। And according to a treaty 1908, और एक ट्रीटी हुई थी 1908 में जिसके मुताबिक जो है बॉम्बे ऐसा नहीं था कि बिल्कुल कब्जा कर लिया था ब्रिटिशर्स ने, ब्रिटिशर्स का ही हो गया था, नहीं, ब्रिटिशर्स के पास लीज पे था, वो भी सिर्फ 2001 तक, 2001 के बाद वो भी इंडिया का हो जाएगा, ब्रिटिशर्स का वो भी नहीं रहेगा, ठीक है। बट जो है हमारे ऑथर को अब भी लग रहा था कि उनकी जो इन्फॉर्मेशन है वो इनकम्प्लीट है, क्योंकि वो अभी तक ये नहीं जान पाए थे कि मराठास जो है वो बैटल जीते कैसे एक्चुअली, क्योंकि मराठास के बैटल जीतने के बाद भी तो वो भाग गए बदली, तो उससे इफेक्ट पड़ा था, तो वो ये नहीं जान पाए थे कि मराठास एक्चुअली में जीते कैसे थे। तो वो फर्दर स्टडी करने के लिए वो कहते हैं एक और बुक लेते हैं, वो किसकी थी, वो भाऊ साहिब बंची बखार की बुक थी।
क्या कहते हैं वो मैंने
कहते हैं वो कि मैं बखार की बुक्स पे वैसे इतना रिलाई नहीं करता हूँ क्योंकि वो एंटरटेनमेंट के लिए ज़्यादा होती थी, यानी कि उसमें हिस्टोरिकल इवेंट्स के साथ कुछ बातें मिक्स भी कर रखी होती थी, बट वो कहते हैं बट फिर भी मुझे जो है जानना था कि भाई कैसे जो है मराठास जीते थे, तो मैंने उनकी बुक जो है वो स्टडी करी। उनकी बुक में उन्हें पता चलता है कि जो विश्वास राव थे, जो मराठा आर्मी के लीडर थे, सच्ची में क्या हुआ था दैट जब उनको बुलेट लग गई थी और वो शहीद हो गए थे, तो उनके शहीद होने के बाद जो मराठा आर्मी थी उनका मोरल लूज़ हो गया था और हार गए थे जंग वो। तो क्या होता है यहाँ पे कि विश्वास राव को जो बुलेट है वो लगती नहीं है, वो उनके पास से निकल के चली जाती है और इससे क्या होता है, मराठास जो है वो जीत जाते हैं। तो इस वर्ल्ड में ये लिखा हुआ था दैट ये रीज़न था जिससे मराठास जो जीत गए थे, विश्वास राव जी जो है शहीद नहीं होते और वो जीत जाते हैं, ठीक है। अब वो इतना सब कुछ पढ़ ही रहे होते कि वहाँ लाइब्रेरियन आ जाता है और वो उन्हें कहते हैं कि भाई आप जो है कल ये सब बुक्स पढ़ सकते हो, अभी हमें लाइब्रेरी बंद करने का टाइम आ गया है, बंद करने का टाइम आ गया है।
कि अब लाइब्रेरी आज
तो आर्थर पूछते तो कल कब खुलेगी, तो वो कहते हैं एट ओ क्लॉक खुलेगी, ठीक है। तो ऑथर उनको ये भी बोलते हैं दैट क्या आप ये जो टेबल पे जो बुक्स मैंने रखी हैं यहीं रखे रहने दे सकते हो जिससे मैं कल आके फिर से पढ़ लूँ, दोबारा ढूँढने में टाइम नहीं लगेगा। तो वो लाइब्रेरियन कहता है ठीक है, वो भी खुश था कि इतने समय बाद कोई पढ़ने के लिए आया एटलीस्ट लाइब्रेरी में। वो क्या करते हैं, वो एक नोट्स बनाए होते हैं जो उन्होंने बुक पढ़ते हुए नोट्स बना रहे होते हैं, वो ये सब पांच वॉल्यूम्स पढ़ते हुए, तो एक नोट का पीस जो है वो अपनी जेब में रख लेते हैं, अपनी राइट पॉकेट के अंदर जो भाकर की बुक थी उसको भी रख लेते हैं गलती से।
हैं वो और
मतलब देखो उन्होंने क्या करा, बेसिकली उन्होंने लाइब्रेरी से एक बुक रख ली है और वो कहते हैं मैंने बाय मिस्टेक लाइब्रेरी से एक बुक अपने जेब में रख ली थी, राइट वाले में बुक रखी थी प्रॉपर भाकर की जिसमें लिखा हुआ था ये वाली चीज़ कि विश्वास राव को गोली नहीं लगी थी, दैट वो बुलेट वाली चीज़ जो इसमें लिखी हुई थी, और दूसरी पॉकेट में लेफ्ट पॉकेट में वो एक नोट रखते हैं, ठीक है। फिर वो जो है कहते हैं मैं एक गेस्ट हाउस ढूंढता हूँ, वहाँ पे मैंने रहा, मतलब पैरेलल वर्ल्ड में गेस्ट हाउस ढूंढा, वहाँ पे वो रहे, चीप मीट खाया वहाँ पे डिनर में, ठीक है। फिर वो कहते हैं फिर मैंने सोचा मैं आज़ाद मैदान की तरफ चला जाता हूँ क्योंकि वहाँ पे बहुत सारा क्राउड था। बेसिकली असली दुनिया में भी उन्हें आज़ाद मैदान में ही भाषण देने के लिए जाना था, तो वो पैरेलल वर्ल्ड में भी आज़ाद मैदान की तरफ चले जाते हैं। वो कहते हैं जैसे ही मैं आज़ाद मैदान में गया तो वहाँ पंडाल लगा हुआ था।
भाषण दे रहे थे।
कह रहे मैंने जैसे ही स्टेज पे देखा तो मैंने वहाँ पे मेरी एक चीज़ ने मेरी अटेंशन ग्रैब करी। अटेंशन इस चीज़ ने ग्रैब करी उनकी जो प्रेसिडेंशियल चेयर थी, यानी कि जो प्रेसिडेंट की चेयर थी वो खाली थी, तो उनको पता नहीं क्या हुआ, वो जाके उस चेयर के ऊपर बैठ गए, ठीक है। तो जो स्पीकर था उन्होंने जो मतलब वहाँ भाषण दे रहा था उसने इनको रोका और कहा कि क्यों तुम इस चेयर के ऊपर बैठे हो, और वो उन पर चिल्लाने लगता है कि इस चेयर को खाली करो, जो प्रेसिडेंशियल चेयर थी प्रेसिडेंट के लिए थी उसको खाली करो, खाली करो। तो ऑथर उसे रिप्लाई करते हैं कि ऐसा तो कोई लेक्चर हो ही नहीं सकता, भाषण हो ही नहीं सकता जहाँ पे जो है चेयरपर्सन ना हो। अब तुम कैसे भाषण, जैसे गाइस डिबेट्स होती हैं या फिर कोई भाषण होता है तो there is a chairperson, there is a one जिसको आप जो है रेफर कर रहे हो। तो हमारे ऑथर कहते हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि जो है चेयरपर्सन ना हो, बट स्पीकर कहते हैं नहीं, हम ये सब चीज़ों के अंदर नहीं मानते हैं।
स्पीक
स्पीकर कहता है चेयर को खाली छोड़ो, चेयर पे कोई नहीं बैठेगा। तो इस पैरेलल वर्ल्ड में क्या है कि अगर कोई भाषण हो रहा है तो वो जो चेयर है वो खाली रहेगी, उस पर कोई आके बैठेगा ही नहीं, वो आइकॉनिक है। बट हमारे ऑथर को ये चीज़ पसंद नहीं आती है। ऑथर नहीं कहेंगे, जो हमारे प्रोफेसर गाइटोंडे हैं उन्हें ये चीज़ पसंद नहीं आती है। वो कह रहे हैं मैं गया स्टेज पे, मैंने माइक लेके भाषण देना शुरू कर दिया कि क्यों चेयर खाली नहीं छोड़नी चाहिए। उन्होंने बोला कि भाई चेयर को यहाँ पे खाली रखना है, इसका मतलब तो ये हो गया जैसे कि शेक्सपियर के हैमलेट में प्रिंस ऑफ डेनमार्क ही नहीं है। तो अगर आपने शेक्सपियर की हैमलेट नहीं पढ़ी है तो चलो जब आप ग्रेजुएशन में अगर इंग्लिश करेंगे तो मैं पढ़ा दूंगी आपको। तो शेक्सपियर के हैमलेट में प्रिंस ऑफ डेनमार्क जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, तो उनके बिना तो ये प्ले आगे ही नहीं बढ़ सकता है। तो बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि भाषण में चेयर अगर खाली है, वहाँ पे जो है नहीं है वो बैठे हुए जो चेयर पर्सन है तो वो क्या है, ये कैसा भाषण आप कर रहे हो? तो वो ऐसे कहते हैं कि नहीं, यहाँ पे कोई होना चाहिए, और वो अपना आगे बोलना शुरू कर देते हैं। तो इतने में लोग उन पर गुस्सा हो जाते हैं और उनके ऊपर कहते हैं कि हमें नहीं सुनना तुम्हें, हमें नहीं सुनना तुम्हें, हम लोग इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करते कि चेयर पर्सन होना चाहिए, नहीं चेयर पर्सन आके झूठे वादे करके जाते हैं लोगों को, हम लोग जो है इस चीज़ में नहीं मानते हैं। तो यहाँ देखो ये पैरेलल वर्ल्ड में क्या है, वो चेयर पर्सन के ऊपर जो है यानी कि एक जो चेयर है वहाँ पर बैठ के उसको रेफ़र करके जो है स्पीकर बात नहीं करेंगे, इस चीज़ में ये ओल्ड कस्टम में ये लोग नहीं मानते, ठीक है। वो उन्हें कहते हैं आप हट जाओ यहाँ से, हमें तुम्हें नहीं सुनना है, हमें सिर्फ अपने स्पीकर को सुनना है। बट प्रोफेसर अपनी स्पीच देने लगते हैं, ऑडियंस गुस्सा हो जाती है, उनके ऊपर टमाटर अंडे पता नहीं क्या क्या फेंकने शुरू हो जाती है, और, और फिर वहाँ पे एक टाइप की भगदड़ मच जाती है और एकदम से ऑथर गायब से हो जाते हैं वहाँ पे, ठीक है। अब जो है एकदम से क्या होता है, जब ये भगदड़ मचती है तो शायद ऑथर के जब पैरेलल वर्ल्ड में ऑथर बेहोश थे ना, कोमा में थे बेसिकली, तो जब वो आज़ाद मैदान में वो टमाटर वमाटर गिरते हैं और भगदड़ मचती है तो उन्हें रियल वर्ल्ड में भी गाइस होश आ जाता है, ठीक है। ये काफ़ी मुश्किल लगता है चैप्टर, बट अब समझ में आ रहा होगा, आई होप आपको आ रहा है तो बताते रहो कमेंट सेक्शन में। तो उनको रियल वर्ल्ड में भी होश आ जाता है आज़ाद मैदान की भगदड़ के बाद, लोग उन्हें जब हटाने आते हैं स्टेज से, तो फिर वो पहुंच जाते हैं रियल वर्ल्ड में, और वो रियल वर्ल्ड में पुणे में जो उनके दोस्त थे राजेंद्र जी, उनके पास चले जाते हैं, प्रोफेसर राजेंद्र के पास, और उनको ये सब बताते हैं। प्रोफेसर राजेंद्र उन्हें बताएंगे कि क्यों उन्होंने इन सब चीज़ों को जो है फेस करा, क्यों वो एक ऐसे पैरेलल वर्ल्ड में पहुँच गए, ठीक है। तो ही narrated everything that he saw, उन वो जो भी उन्होंने कोमा के समय में वो जो पैरेलल वर्ल्ड में देखा वो सब वो बताते हैं आज़ाद मैदान वाली पूरी की पूरी घटना, एवरीथिंग टू राजेंद्र जी। राजेंद्र जी उनकी ये बात सुनकर जो है काफ़ी हैरान हो जाते हैं और रिप्लाई करते हैं और उनसे ये पूछते हैं कि तुम जब तुम्हारे ट्रक से जब टक्कर हुई थी उससे पहले तुम क्या सोच रहे थे। तो हमारे जो ये बताते हैं प्रोफेसर कि उस समय वो कैटास्ट्रोफिक थ्योरी के बारे में सोच रहे थे। अब ये कैटास्ट्रोफिक थ्योरी क्या होती है कि अगर एक सिचुएशन में थोड़े से भी चेंजेस आ जाए तो उसमें इंसान के बिहेवियर पे क्या इफेक्ट पड़ता है। बेसिकली अगर एक इवेंट चेंज हो तो उसका आगे क्या इफेक्ट पड़ेगा, कैटास्ट्रोफ थ्योरी ये होती है। जैसे हिस्ट्री में ऐसे सोचा जाता है कि अगर उस मोमेंट पे, जैसे आप सोचो कि ये बैटल अगर नहीं हारी होती तो आगे हिस्ट्री कैसे होती, अगर ब्रिटिशर रूल अगर इंडिया में आया ही ना होता, एस्टैब्लिश ही नहीं हो पाता तो आज इंडिया कैसा होता। तो इस टाइप की कैटास्ट्रोफिक इवेंट के बारे में ही जब वो आज़ाद मैदान की तरफ जा रहे थे गाइज, वो सोच रहे थे, वो राजेंद्र जी को ये समझाते हैं। तो राजेंद्र जी को हंसी आती है कि अच्छा ये तो जो ट्रक के टक्कर से पहले ये सब बातें सोच रहा था, तो ऑब्वियसली उनको ये बेहोशी में ये सब चीज़ें दिखाई दी होंगी। तो वो कहते हैं नहीं ऐसा नहीं था, देखो मैं अपना जो है ऐसा नहीं, मेरा माइंड मेरे साथ ट्रिक्स कर रहा था। बेसिकली वो अपनी पॉकेट के अंदर से वो नोट्स निकालते हैं जो उन्होंने अपनी लेफ्ट पॉकेट में रखा था ना, उस बुक में से बाहर करके निकालते हुए, तो वो उसको दिखाते हैं राजेंद्र जी को कि ये देखो, ये मैं देखो पैरेलल वर्ल्ड से वो वाला नोट लेकर आऊँ।
ओके गाइस,
अब जो है यहाँ पे चैप्टर बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, तो अब यहाँ से आप समझो क्या होता है। तो अभी जब आज़ाद मैदान में मैंने आपको कहा कि जब बहुत भीड़ हो रही थी और हमारे जो गायटोंडे जी जो प्रोफेसर है उनको जो है टमाटर टमाटर फेंक के मारे लोगों ने और उन्हें कहा कि हटो यहाँ से, हटो यहाँ से, तो उस बीच वो कोमा से होश आ जाता है उनको। और ये जितनी भी बातें थी ना, देखो अभी तक जो उन्होंने हमें बताई है जीती माता एक्सप्रेस से लेकर आज़ाद मैदान के इंसिडेंट तक, ये बात वो हमें भी बता रहे हैं और ये बात वो अपने फ्रेंड जो है प्रोफेसर राजेंद्र उनको भी बता रहे हैं, ठीक है। ये सब फ्लैशबैक में वो उनको बता रहे हैं, अरे मैंने दो दिन में ये सब कुछ कोमा में जो है या मैंने पैरेलल वर्ल्ड में ये सब एक्सपीरियंस करा है। और अब राजेंद्र प्रसाद से ये क्वेश्चन पूछने आते हैं वो कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो राजेंद्र प्रसाद जो है जब वो दिखाते हैं वो एक कॉपी का पीस उनको, तो वो कहते हैं, वो हंसते हैं कि अच्छा ये तो तुमने फैंटेसी है तुम्हारे दिमाग की। तो यहाँ पे हमारे को जो गायटोंडे जी हैं अपने दोस्त को बोलते हैं कि रुको मेरे पास प्रूफ है, देखो ये जो पेपर है ये देखो, ये मैं वहाँ से लेकर आया हूँ जब मैं पैरेलल वर्ल्ड में था। उस पेपर को देखकर हमारे जो राजेंद्र जी हैं जो उनके फ्रेंड है वो बहुत हैरान हो जाते हैं कि वो एक पेपर जो था, वो पेपर फटा हुआ पीस जो था बा, बाखर की बुक का, वो एक एविडेंस था कि हाँ वो पैरेलल वर्ल्ड में थे उनके लिए। तो वो कहते हैं देखो ये बाखर वाली बुक जो मैं वहाँ से लाया पैरेलल वर्ल्ड से, उसका एक फटा हुआ पेज है। पेज मेरे पास कैसे आया, जब आज़ाद मैदान की लड़ाई में शायद बुक गिर गई होगी, एक ही पेज मेरे पास रह गया है। और मैं आज के समय की मतलब कि जो हमारा रियल वर्ल्ड है उसकी जो भाकर की बुक है वहाँ से ये सेम पेज ये लाया हूँ, उसको पढ़ो। तो वो दोनों पेजेस को पढ़ते हैं राजेंद्र जी, जो एक फटा हुआ पेज वो पैरेलल वर्ल्ड से लाए थे उसको भी, और जो भाकर की असली किताब है हमारी दुनिया की उसको। जो फटा हुआ पेज है उस पर लिखा हुआ था कि जो विश्वास राव जी उन्हें बुलेट नहीं लगती है तो वो शहीद नहीं होते और जो आर्मी है उसका कॉन्फिडेंस और ज़्यादा बढ़ जाता है और वो मराठा आर्मी जीत जाती है। जो भाकर की असली बुक थी हमारी रियल वर्ल्ड की, उसमें लिखा हुआ था कि विश्वास राव जी तो शहीद हो जाते हैं, उसके साथ में जो उनके अंकल थे भाव साहेब, वो भी मिस कहीं पे गुम हो जाते हैं, वो पूरे के पूरे युद्ध के अंदर, मेले में, मेले मतलब जो युद्ध हो रही थी, युद्ध के बीच में वो कहीं गायब हो जाते हैं, पता नहीं उनकी जो है वो भी शहीद हो गए या वो कहीं खो गए, क्या हुआ पता ही नहीं चलता असलियत में। और उससे जो है मराठा आर्मी को लगता है कि वो अपने सभी लीडर्स को खो चुके हैं, उनका मोरल डाउन हो जाता है और मराठा हार जाते हैं, ठीक है। वैसे वो कहते हैं कि वैसे तो मराठा आर्मी और जो अब्दाली थी वो बिल्कुल जो है आपस में टक्कर की थी, बस जो है जब लीडर्स नहीं रहते मराठा आर्मी के, विश्वास राव भी नहीं रहे और उनके अंकल भी, तो फिर वो हार जाती है मराठा आर्मी, ठीक है। ये असलियत में हुआ था। उनकी जो दूसरी वाली बुक थी जो वो वहाँ से लेकर आते हैं पैरेलल वर्ल्ड से, उसमें लिखा था कि उनको बुलेट नहीं लगती है और मराठा आर्मी जीत जाती है और यहीं से सारे चेंजेस होते हैं। अब यहाँ पे राजेंद्र प्रसाद बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये सब कैसे हुआ, और हमारे गायटोंडे जी आंसर मांगते हैं कि ऐसा कैसे हुआ, मैं कैसे पैरेलल वर्ल्ड में पहुँच गया। तो अब राजेंद्र जी कहते हैं कि दो चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप पैरेलल वर्ल्ड में पहुँचे हो। दो साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन है मेरे पास, एक है कैटास्ट्रॉफ थ्योरीज के लिए और दूसरा है lack of determinism in quantum theory. अब कैटास्ट्रॉफ थ्योरी क्या होती है? कैटास्ट्रॉफ थ्योरी सिंपल ये है कि एक स्मॉल चेंज भी अगर एक सर्कमस्टेंस में हुआ है, यानी कि एक पर्टिकुलर सिचुएशन है उसमें अगर एक छोटा सा भी चेंज हो गया है तो उसका एक बहुत बड़ा इफेक्ट आएगा। जैसे कि मराठा वाली आर्मी में लड़ाई में दिखाया कि जब विश्वास राव जी जो है उन्हें गोली नहीं लगी तो बैटल ऑफ पानीपत वही लोग जीत गए, मराठा ही जीत गए, क्योंकि उनकी आर्मी का मोरल डाउन नहीं हुआ, ठीक है। तो वही चीज़ वो उनको समझाते हैं कि या तो ये है कि जो तुम्हारा पैरेलल वर्ल्ड था उसमें मराठा आर्मी इसलिए जीत गई क्योंकि उसमें जो है ये चीज़ इम्प्लीमेंट हुई थी, वहाँ पे विश्वास राव जी जो है वो शहीद नहीं हुए तो वो लोग मराठा आर्मी जो है उनकी वो जीत गई, ठीक है। अब फिर वो ये भी पूछते हैं कि पर्टिकुलरली वो वहाँ तक पहुँचे कैसे होंगे। दूसरी चीज़ वो आप ये बताते हैं कि कैसे तुम जो है उस पैरेलल वर्ल्ड में पहुँचे होगे। तो वो उसे बताते हैं lack of determinism in quantum theory के मुताबिक। I hope आप, आप लोगों को जिन जिन बच्चों का फिजिक्स है शायद आपने इसके बारे में पढ़ भी रखा हो, मैं शायद ही आपको इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ। बेसिकली वो ये बताते हैं कि जिस तरीके से जो एटम्स होते हैं उसका जो न्यूक्लियस के आसपास में जिस तरीके से इलेक्ट्रॉन्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट में मूव करते हैं, तो हमें नहीं पता जो ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये चार्ज्ड होते हैं कि ये किस समय, एक डेफिनेट पाथ नहीं होता है इनका, हमें नहीं पता कि ये कब एक स्टेट से दूसरी स्टेट में मूव करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप ये देख सकते हो, ये जो एक डायग्राम है, तो हमें नहीं पता कि ये जो, जो इलेक्ट्रॉन्स है ये ये एक स्टेट से दूसरी स्टेट में कब शिफ्ट करेंगे। हाँ, ये होते हैं और ये हर स्टेट के अंदर मूव करते रहते हैं। तो ऐसे ही वो कहते हैं कि इस तरीके से आप मान लो कि ये अलग-अलग वर्ल्ड्स हैं और हमें नहीं पता कि हम कैसे एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में शिफ्ट कर सकते हैं। हाँ, हम कर भी सकते हैं, तो हमारी अपनी रियलिटी कि हाँ हम इस दुनिया में रह रहे हैं, बट येस हम कहीं ना कहीं किसी और वर्ल्ड में भी पहुंच सकते हैं। जैसे ये जो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, बहुत सारे हैं ना, अलग-अलग हैं, ज़रूरी तो नहीं है कि हाँ नहीं हमें पता है कि ये ये नहीं, और ये इधर से उधर मूव भी कर सकते हैं। वैसे ही वो ये कहते हैं कि ये जो हम लोग हैं, हम लोग भी एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में, मैं आपको बहुत सिंपल करके बता रही हूँ, हम लोग भी एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड में जो है जा सकते हैं। ये वो बताते हैं कि शायद ऐसे ही आप लोग जैसे इलेक्ट्रॉन्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट में मूव करते हैं, शायद आप भी ऐसे ही पैरेलल वर्ल्ड में चले गए होंगे। फिर वो उन्हें ये भी बताते हैं कि ऐसा क्या हुआ जो मैं पैरेलल वर्ल्ड में गया, ऐसा क्या हुआ, ऐसा क्या चीज़ हुई कि मैं पैरेलल वर्ल्ड में पहुंचा कैसे। तो वो उन्हें ये भी बताते हैं, कहते हैं कि जिस समय पे आपकी टक्कर हुई उस समय पे जो आपके मन में बात चल रही थी कि आप सोच रहे थे जाते जाते पानीपत, बैटल ऑफ पानीपत के बारे में, और आप इसी वाले टॉपिक के बारे में सोच रहे थे, कैटास्ट्रोफिक थ्योरी सोच रहे थे आप बैटल ऑफ पानीपत के लिए, आप वही चीज़ सोच रहे थे, और जब आपकी टक्कर हुई तो ये चीज़ एक ट्रिगर करी और आप उस वर्ल्ड के अंदर पहुंच गए।
तो वो उन्हें
बताते हैं कि इस तरीके से तुम पैरेलल वर्ल्ड में पहुंचे होगे, ठीक है, जैसे जो है इलेक्ट्रॉन्स मूव करते वैसे ही तुम भी एकदम से किसी और दुनिया में पहुंच गए। अब फाइनली जो है गायटोंडे ये पूछते हैं कि पर ऐसा हुआ कैसे कि मैं पैरेलल वर्ल्ड में पहुंचा। तो वो फिर उन्हें एक्सप्लेन करते हैं एक कॉन्सेप्ट से। वो कहते हैं कि जैसे कि जब हम किसी को गोली मारते हैं, ठीक है, जब बंदूक चलती है तो वो ट्रिगर दबाया जाता है और कहीं ना कहीं पता होता है बुलेट जाके शूट करेगी, तो एक ट्रिगर की ज़रूरत होती है।
कि वो ट्रिगर
वैसे ही वो कहते हैं कि शायद जिस समय पे जब तुम्हारा कोलिशन हुआ, जब तुम्हारी ट्रक से टक्कर हुई, तो उस समय पे तुम इन्हीं सब चीज़ों के बारे में सोच रहे थे, तुम्हारे दिमाग में यही बात चल रही थी कि अगर बैटल ऑफ पानीपत में जो है मराठास नहीं हारे होते, तुम कैटास्ट्रॉफ इवेंट के बारे में ही सोच रहे थे कि अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो इंडिया की हिस्ट्री कैसी होती, क्या इफेक्ट उसका होता। तो टक्कर के समय पर तुम इस बारे में सोच रहे थे और जैसी तुम्हारी टक्कर हुई तो तुम्हारे जो ब्रेन की न्यूरॉन्स हैं उन्होंने एज अ ट्रिगर काम करा और तुम पैरेलल वर्ल्ड में पहुँच गए। तो गायटोंडे जी कहते हैं हाँ मैं यही सोच रहा था, इनफैक्ट मैं आज़ाद मैदान में जब अपना थाउजेंड लेक्चर देने के लिए जा रहा था तो मेरा तो टॉपिक ही यही होने वाला था कि अगर बैटल ऑफ पानीपत अलग तरीके से होती, यानी कि बैटल ऑफ पानीपत में मराठास जीत गए होते तो क्या हमारी हिस्ट्री रहती। मेरा तो लेक्चर ही इसी पे था, मैं यही बात करने वहाँ जा रहा था और इतने में ही मेरी टक्कर हो गई। तो फिर उन्हें समझ में आता है हाँ कि उनके दिमाग में जो है एक तरीके का ट्रिगर की तरह ये परफॉर्म करा और वो जब कोमा में गए तो वो उस दुनिया के अंदर पहुँच जाते हैं। तो विद दिस जो है फिर उनके दोस्त कहते हैं राजेंद्र चलो कुछ तो तुम्हें आंसर मिल गया, तुम्हें जो है तुम्हारे साथ हुआ उसका, और तुमने एक समय पे देखो हम एक ही रियलिटी में जीत सकते हैं, ठीक है, हम पैरेलल वर्ल्ड में एक ही बारी जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि हम पैरेलल वर्ल्ड और रियलिटी को एक समय पे एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो उन्होंने कहते हैं चलो तुम्हें अब समझ में आ गया ऐसा क्यों हुआ होगा, जहाँ तक हमें समझ में आया है, और अब तुम जाके अपना लेक्चर दे सकते हो आज़ाद मैदान में। तो फिर वो जो है हमारे प्रोफेसर कैटोंडे कहते हैं कहते हैं मैंने अब मना कर दिया, मैं कोई लेक्चर देने अब नहीं जाऊँगा क्योंकि मेरा हज़ारवा लेक्चर जो है मेरा वो तो मैं ऑलरेडी वहाँ पे देकर आ चुका हूँ, कहाँ पे, अपने उस वाले वर्ल्ड के अंदर, ठीक है। तो वो जो है विद दिस ये वाला आपका जो है पूरा चैप्टर कंप्लीट। गाइस आपका ये चैप्टर फुल कंप्लीट हो गया है। आई होप ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई क्वेरीज है तो आप अब भी पूछ सकते हो। जो लैक ऑफ डिटर्मिनिज्म वाली जो थ्योरी है, ये वाली डिटर्मिनिज्म इन क्वांटम थ्योरी, इसके बारे में मैंने आपको डिटेल में नहीं बताया है।
ये लैक ऑफ वाली।
मैंने आपको जितना आपको चैप्टर समझने के लिए ज़रूरी था कि वो कैसे जो है दूसरे वर्ल्ड में पहुँचे वैसे बता दिया है। अब इस पर क्या क्वेश्चंस बन के आ सकते हैं वो बहुत ज़रूरी है एग्जाम के अंदर, तो उसकी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इस पूरे चैप्टर के बेस क्वेश्चन के ऐसे क्वेश्चन अगर वो क्वेश्चन कर लिए तो इस चैप्टर में से कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप एग्जाम में आंसर कर पाओगे। उसका वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, फर्स्ट कमेंट में भी गिवन है, वहाँ से जाके इसके वो क्वेश्चन जरूर प्रिपेयर कर लेना। ये चैप्टर हो जाएगा आपका बिल्कुल अच्छे से तैयार। कोई क्वेरीज है तो आप भी पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। एंड विद दिस हमारी ये जो है सिलेबस बिल्कुल कंप्लीट होने वाला है। अगर आपको नहीं पता है तो मैं अपने चैनल पे class 11 English का पूरा सिलेबस कवर करवा चुकी हूँ, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है, you can go and study. और नोट्स चाहिए आपको इस चैप्टर के तो इंस्टाग्राम आईडी लिंक आपको स्क्रीन पे दिखा होगा, स्टार्टिंग में लिंक्स भी गिवन है, वहाँ से जाके आप इंग्लिश ही नहीं history, political geography, sociology, psychology और जो है इकोनॉमिक्स और फिजिकल एजुकेशन के नोट्स देख सकते हो। तो मैं चलती हूँ, bye bye, take care, best of luck.